नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका rg smart class में। आज के इस वीडियो में सीटेट एग्जाम के लिए हम एनवायरनमेंट के Part 11 पर डिस्कस करने वाले हैं। आप इस वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा और ये वीडियो आपको अच्छा लगे तो इसे लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और कमेंट करके जरूर बताइएगा कि वीडियो आपको कैसा लगा। और हाँ, अगर आप इस वीडियो का पीडीएफ डाउनलोड करना चाहते हैं तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल से डाउनलोड कर सकते हैं। टेलीग्राम चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो आज का पहला प्रश्न है, भारत के किस भाग में टेपियोका और नारियल को लोग उगाते हैं और उन्हें इनसे बने खाने का स्वाद बहुत अच्छा लगता है? गोवा, असम, आंध्र प्रदेश या राजस्थान? तो आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए गोवा। अगला प्रश्न है, कक्षा 5 के छात्रों में जिज्ञासा जागृत करने का निम्नलिखित में से सबसे प्रभावी तरीका क्या है? गहन जांच परक और कल्पना परक प्रश्न पूछना, अधिक हस्तपरक अनुभव प्रदान करना, इकाई परीक्षणों का आयोजन करना या लिखित कार्य में उन्हें अधिक अभ्यास देना। सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए गहन जांच परक और कल्पना परक प्रश्न पूछना। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हाथियों के विषय में नीचे दिया गया कौन सा कथन सही है? हाथी दिन में 10 घंटे सोते हैं। 3 महीने के हाथी के बच्चे का भार लगभग 2 क्विंटल होता है। हाथी दिन में 2 क्विंटल से अधिक पत्ते और झाड़ियाँ खा सकते हैं। हाथी अपना अत्यधिक भार होने के कारण बहुत आराम करना पसंद करते हैं। तो प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन बी 3 महीने के हाथी के बच्चे का भार लगभग 2 क्विंटल होता है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, यदि एक महीने के लिए बिजली ना हो तो हमारा जीवन किस प्रकार प्रभावित होगा? इस प्रश्न को पूछने का क्या उद्देश्य है? ऑप्शन आपके सामने है, बिजली के स्रोतों के बारे में छात्रों का आकलन करना, छात्रों की कल्पना परक और चिंतन परक कौशलों का विकास करना, बिजली बचाने के बारे में बताना या छात्रों की सामान्य जानकारी का आकलन करना। तो सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी छात्रों की कल्पना परक और चिंतन परक कौशलों का विकास करना। अगला प्रश्न है कि बिहार राज्य के लोगों के लिए मधुमक्खी पालन शुरू करने की सबसे अच्छी अवधि कौन सी होती है? अक्टूबर से दिसंबर, अप्रैल से जून, जुलाई से सितंबर या फिर जनवरी से मार्च। तो आपका जो सही उत्तर है वो हो जाएगा ऑप्शन ए अक्टूबर से दिसंबर के मध्य। अगला प्रश्न है कि कोई पक्षी पेड़ की ऊंची डाल पर अपना घोंसला बनाता है तो यह कौन सा पक्षी हो सकता है? कौवा, गौरैया, कलचिड़ी या इनमें से कोई नहीं। सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए कौवा। अगला प्रश्न है कि पोचमपल्ली गांव विशेष प्रकार के कपड़े की बुनाई के लिए प्रसिद्ध है और इस कपड़े को भी पोचमपल्ली ही कहते हैं। यह गांव किस राज्य का भाग है? आंध्र प्रदेश, कर्नाटक, तमिलनाडु या राजस्थान? सही उत्तर है option A Andhra Pradesh. Next question है कि कुछ जानवर रात में जगते हैं, ये जानवर हर चीज को किस रंग में देखते हैं? काला और सफ़ेद, नीला और हरा, पीला और लाल या लाल और नारंगी। सही उत्तर है ऑप्शन ए काला और सफ़ेद। अगला प्रश्न है कि मृत सागर क्या है?
ऐसा सागर जो सभी महासागरों व सागरों से ज़्यादा नमकीन है, ऐसा सागर जिसका पानी जहरीला होता है, ऐसा सागर जिसमें ज्वार व भाटा बहुत तीव्र गति से आते हैं, या ऐसा सागर जिसमें जहाज का चलना खतरनाक होता है। तो प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए, ऐसा सागर जो सभी महासागरों व सागरों से ज़्यादा नमकीन है। और ये जो मृत सागर है ये जॉर्डन में स्थित है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। आज का अगला प्रश्न है कि पर्यावरण की पढ़ाई में कक्षा में प्रश्नोत्तर तकनीक का सबसे अच्छा उपयोग किसके लिए किया जा सकता है? सीखने की जिज्ञासा उत्पन्न करने के लिए, छात्रों का ध्यान आकर्षित करने के लिए, प्रायोगिक कौशल को बढ़ावा देने के लिए, या फिर कक्षा में अनुशासन बनाए रखने के लिए। तो प्रश्न का जो सही उत्तर है वो है ऑप्शन ए, सीखने की जिज्ञासा उत्पन्न करने के लिए। फ्रेंड्स, आपसे रिक्वेस्ट है कि आप इस वीडियो को प्लीज़ ज़रूर लाइक कर दीजिए, क्योंकि इसमें जितने भी आप ये क्वेश्चन देख रहे हैं ये सभी एनसीईआरटी की बुक से लिए गए क्वेश्चंस हैं। और आपको सीटेट का कोई भी एग्ज़ाम जो है, जो है वो पेपर उठा के देख लीजिए, आपको इसमें से प्रश्न जो हैं वो ज़रूर मिलेंगे। तो इसलिए ये पूरा वीडियो आप ज़रूर देखिएगा और आपसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगता है तो इसे जो है शेयर भी करिएगा। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है कि प्राथमिक स्तर पर पर्यावरण की पढ़ाई का प्रमुख उद्देश्य क्या है? कक्षा की पढ़ाई को विद्यार्थी के विद्यालय से बाहर के जीवन से संबंधित करने में सहायता करना, स्वतंत्र रूप से क्रियाकलापों को करने का कौशल अर्जित करना, अगले स्तर के अध्ययन के लिए विद्यार्थियों को तैयार करना, या विषय की मूल संकल्पनाओं की गहन समझ विकसित करना। तो प्राथमिक स्तर पर पर्यावरण की पढ़ाई का प्रमुख उद्देश्य है ऑप्शन ए, कक्षा की पढ़ाई को विद्यार्थी के विद्यालय से बाहर के जीवन से संबंधित करने में सहायता करना। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्राथमिक स्तर पर वृक्षों के संरक्षण की संकल्पना, संकल्पना के बारे में छात्रों को संवेदनशील बनाने के लिए कौन सा क्रियाकलाप उपयुक्त नहीं है? प्रत्येक छात्र को एक पेड़ की देखरेख की शपथ दिलाना, बच्चों को लकड़ी के लट्ठों का भंडारण दिखाना, वृक्षों पर पोस्टर बनाने की प्रतियोगिता आयोजित करना, या फिर वृक्षों पर स्लोगन लिखने की प्रतियोगिता आयोजित करना। तो आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी, बच्चों को लकड़ी के लट्ठों का भंडारण दिखाना। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पर्यावरण की कक्षा में सामाजिक असमानताओं पर अधिक बल देने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा अधिक प्रभावी अधिगम होगा? संबंधित विषयों पर प्रतियोगिता का संचालन, छात्रों से समूह परियोजनाओं का भार अपने ऊपर लेने के लिए कहना, संबंधित विषयों पर विशिष्ट भाषण आयोजित करना, या इनमें से कोई नहीं। तो आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी, छात्रों से समूह परियोजनाओं का भार अपने ऊपर लेने के लिए कहना। अगला प्रश्न है कि पर्यावरण अध्ययन की पाठ्य पुस्तकों में एक खंड करके देखो को शामिल किया गया है, तो इसका क्या उद्देश्य है? प्रत्यक्ष हस्तपरक अनुभव उपलब्ध कराना, घर में विद्यार्थियों को व्यस्त रखना, परीक्षा में निष्पादन को सुधारना, या फिर वैज्ञानिक शब्दावली की परिभाषाएं सिखाना। तो इस प्रश्न का जो सही उत्तर है वो आपका हो जाएगा ऑप्शन ए, प्रत्यक्ष हस्तपरक अनुभव उपलब्ध कराना।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, माउंट एवरेस्ट किस देश में स्थित है? भारत, नेपाल, म्यांमार या भूटान? सही उत्तर है option B Nepal. Mount Everest जो है ये हिमालय पर्वत की सबसे ऊंची चोटी है जो कि नेपाल में स्थित है। अगला प्रश्न है कि यदि आप रेलगाड़ी के द्वारा गुजरात के अहमदाबाद जाएं तो आपको रेलवे स्टेशन पर अधिकतर खाने की कौन सी चीज़ दिखाई देगी? ढोकला, चटनी और नींबू वाले चावल, पूरी, साग व ठंडा दूध, इमली की चटनी व बड़ा चटनी, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए, ढोकला, चटनी और नींबू वाले चावल। अगला प्रश्न है, पक्षी अपनी गर्दन बहुत अधिक हिलाते हैं, इसका क्या कारण है? पक्षियों की आंखों की पुतली घूम नहीं सकती, पक्षियों की आंखें छोटी होती हैं, वे उड़ सकते हैं, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए, पक्षियों की आंखों की पुतली घूम नहीं सकती, तो इसलिए पक्षी जो हैं उनको अपनी गर्दन जो है उसको बार बार घुमाना पड़ता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय पाठ्यचर्या की रूपरेखा 2005 के अनुसार प्राथमिक स्तर पर पर्यावरण अध्ययन शिक्षण का प्रमुख उद्देश्य क्या होना चाहिए? कक्षा के अधिगम को विद्यालय के बाहर के जीवन से जोड़ना, विषय के आधारभूत सिद्धांतों को स्मरण कराना, विषय की आधारभूत संकल्पनाओं की आधारभूत समझ का विकास करना, या स्वतंत्र रूप से प्रयोग करने की कुशलता को प्राप्त करना। तो प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए, कक्षा के अधिगम को विद्यालय के बाहर के जीवन से जोड़ना। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एनसीईआरटी की पाठ्य पुस्तकों में पर्यावरण अध्ययन को उच्च प्राथमिकता और स्थान क्यों दिया गया है? ऑप्शन ए है, चिंतन और विस्मय के लिए छात्रों को अवसर उपलब्ध कराने के लिए, तकनीकी शब्दावली की सटीक परिभाषाएं उपलब्ध कराने के लिए, अधिक संख्या में अभ्यास प्रश्नों को शामिल करने के लिए, या फिर विषय की आधारभूत संकल्पनाओं की व्याख्या करने के लिए। तो सही उत्तर है प्रश्न का ऑप्शन ए, चिंतन और विस्मय के लिए छात्रों को अवसर उपलब्ध कराने के लिए। अगला प्रश्न है कि पर्यावरण अध्ययन की पाठ्य पुस्तकों में कविताओं और कहानियों को शामिल करने का निम्नलिखित में से कौन सा उद्देश्य नहीं है? अब देखिए यहाँ पर नहीं है, इसलिए आप इस क्वेश्चन को थोड़ा सा ध्यान से पढ़िएगा कि पर्यावरण अध्ययन की पाठ्य पुस्तकों में कविताओं और कहानियों को शामिल करने का निम्नलिखित में से कौन सा उद्देश्य जो है वो नहीं है। ऑप्शन आपके सामने है, नित्य और एकरस विषय वस्तु में बदलाव करना, विद्यार्थियों को आनंद प्रदान करना, विद्यार्थियों में कल्पनाशीलता एवं सृजनात्मक योग्यता को बढ़ावा देना, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए, नित्य और एकरस विषय वस्तु में बदलाव करना। अगला प्रश्न है, पर्यावरण अध्ययन के शिक्षकों को क्या करना चाहिए? पुस्तकों और परीक्षाओं पर ध्यान देना चाहिए, छात्रों के दृष्टिकोण को स्वीकार करना एवं सम्मान देना चाहिए, अभिभावकों के विचारों को स्वीकार कर उनका सम्मान करना चाहिए, प्रयोगों पर ध्यान देना चाहिए। सही उत्तर है ऑप्शन बी, छात्रों के दृष्टिकोण को स्वीकार करना एवं उनको सम्मान देना चाहिए।
अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से भोजन बनाने का सर्वोत्तम तरीका क्या है? सब्जियों को अच्छी तरह से धोना फिर काटना, सब्जियों को काटना और तब उन्हें चलते पानी में धोना, सब्जियों को काट कर धूप में सुखाना और फिर पकाना, बैक्टीरिया नष्ट करने के लिए सब्जियों को देर तक तलना। सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए, सब्जियों को अच्छी तरह से धोना और फिर काटना। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि नींबू साधारण पानी में डूब जाता है लेकिन नमकीन पानी में तैरता रहता है, तो ऐसा क्यों होता है? नमकीन पानी का घनत्व साधारण पानी के घनत्व से अधिक होता है, नींबू का घनत्व साधारण पानी के घनत्व से कम होता है, नींबू का घनत्व साधारण पानी के घनत्व से अधिक होता है या फिर साधारण पानी का घनत्व नमकीन पानी के घनत्व से अधिक होता है। सही उत्तर है ऑप्शन ए, नमकीन पानी का घनत्व साधारण पानी के घनत्व से अधिक होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पर्यावरण की कक्षा में अवधारणाओं को स्पष्ट करने के लिए कविताओं और कहानी का प्रयोग क्यों किया जाता है? प्रकृति को खोजने एवं कल्पना करने की योग्यता के विकास के लिए, छात्रों में भाषिक एवं सांस्कृतिक विविधता को ध्यान में रखता है, पाठ को आनंददायक और रोचक बनाने में मदद करता है और या फिर उचित दिशा में बच्चों की ऊर्जा को संकेंद्रित करता है। प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए, प्रकृति को खोजने एवं कल्पना करने की योग्यता के विकास के लिए। अगला प्रश्न है, ग्रामीण क्षेत्रों में गाय के गोबर से झोपड़ी की दीवारों और फर्श को क्यों लीपा जाता है? कीटों से दूर रखने के लिए, चिकना और साफ रखने के लिए, खुरदुरा बनाने के लिए या फिर फर्श को प्राकृतिक रंग देने के लिए। सही उत्तर है ऑप्शन ए, कीटों से दूर रखने के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पर्यावरण अध्ययन की पाठ्य पुस्तक में पहेलियां शामिल करने का निम्नलिखित में से कौन सा उद्देश्य नहीं है? छात्रों के मस्तिष्क को भ्रमित करना, सृजनात्मक चिंतन की योग्यता और उत्सुकता का विकास करना, छात्रों में आलोचनात्मक चिंतन शक्ति विकसित करना या फिर इनमें से कोई नहीं। तो प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए, छात्रों के मस्तिष्क को भ्रमित करना। अगला प्रश्न है, पर्यावरण अध्ययन की पाठ्य पुस्तक में रेलवे टिकट को क्यों दिखाया गया है? छात्रों को रेल के किराए के बारे में बताता है, छात्रों को वास्तविक जानकारी प्रदान करने का अवसर देता है, टिकट में प्रयुक्त विभिन्न संक्षिप्ताक्षरों का ज्ञान उपलब्ध कराता है या फिर निष्कर्ष पर पहुंचने की बच्चों की कुशलता का विकास करता है। तो आपने भी देखा होगा कि पर्यावरण अध्ययन की जो आपके एनसीईआरटी के सिलेबस में बुक है उसमें रेलवे टिकट जो है उसको दिखाया गया है, तो फिर ऐसा क्यों? तो प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी, छात्रों को वास्तविक जानकारी प्रदान करने का अवसर देता है। तो उस पर जो भी डिटेल्स दी होती हैं तो उनके बारे में जो स्टूडेंट हैं वो जान सकते हैं कि हाँ इस जानकारी का ये मतलब है, तो इसलिए जो है ये दिखाया गया है। ठीक है, बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन प्राथमिक स्तर पर पर्यावरण अध्ययन पढ़ाने का उद्देश्य नहीं है? छात्रों पर आकलन के लिए शब्दावली और परिभाषाओं का बोझ डालना, छात्रों से खोजने एवं व्यवहारिक क्रियाएं कराना, प्राकृतिक एवं सामाजिक वातावरण के बारे में उत्सुकता जगाना या फिर पर्यावरण से संबंधित मूल्यों को आत्मसात करना। सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए, छात्रों पर आकलन के लिए शब्दावली और परिभाषाओं का बोझ डालना।
अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा प्राथमिक विद्यालय में पर्यावरण पढ़ाने का उद्देश्य है? विद्यालय में छात्रों को विद्यालय में छात्रों के अनुभवों को बाहरी दुनिया से जोड़ना, छात्रों को तकनीकी शब्दावली एवं परिभाषाओं से परिचित कराना, पर्यावरण अध्ययन से संबंधित तकनीकी शब्दों का अध्ययन कराना, या फिर इनमें से कोई नहीं। प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए, विद्यार्थियों में छात्रों के अनुभवों को बाहरी दुनिया से जोड़ना। अगला प्रश्न है, क्वथन एवं वाष्पीकरण में क्या अंतर होता है? वाष्पीकरण किसी भी तापमान पर होता है जबकि क्वथन नहीं। क्वथन से द्रव का आयतन कम हो जाता है जबकि वाष्पीकरण से नहीं। क्वथन से जल की अवस्था बदल जाती है जबकि वाष्पीकरण में अवस्था नहीं बदलती है। और क्वथन में द्रव से वाष्प में परिवर्तन देखा जा सकता है जबकि वाष्पीकरण में नहीं देखा जा सकता। ठीक है, तो अब क्वथन यानी कि उबालना। ठीक है, तो आपका आंसर जो सही होगा वो होगा ऑप्शन ए, वाष्पीकरण किसी भी तापमान पर हो सकता है लेकिन क्वथन जो है वो किसी भी तापमान पर नहीं हो सकता, उसके लिए कुछ खास तापमान की आवश्यकता होती है। तो फ्रेंड्स, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, वीडियो को लाइक करें और शेयर करें ताकि हम इस तरह के और वीडियोस बनाते रहें। आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट में जरूर बताएं। तो आज के लिए इतना ही, देखते रहिए rg smart class। धन्यवाद।